दोस्तों, Royal Cornar यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं वापस से आपके लिए एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब लेकर आया हूँ। आपका खाली दसवीं पास भी अगर आप हो तो भी इस पोस्ट के लिए यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। आपके पास एक्सपीरियंस हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, एक्सपीरियंस ना हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर हमारे Royal Cornar यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। तो दोस्तों, इंडियन आर्मी के Official Website के ऊपर ऑफिशियल Notificatoin निकला है ईस्टर्न कमांड सिग्नल रेजिमेंट के reqrutment का। तो उसी के Notificatoin के PDF के ऊपर हम लोग आ चुके हैं। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि कौन कौन से पोस्ट पर वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है और अप्लाई वगैरह कैसे करना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। तो दोस्तों, इस Notificatoin का लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पर जाकर डिटेल्स में जानकारी देख सकते हो। तो सबसे पहला पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर कुक का पोस्ट है। यहाँ पर लेवल टू का पे स्केल यहाँ पर रहेगा, उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक यहाँ पर सैलरी है, बेसिक सैलरी है दोस्तों। उसमें H R A D A मिला के टोटल आपको तीस चालीस हज़ार के आसपास सैलरी यहाँ पर चला जाएगा। पहला पोस्ट है यहाँ पर, दो पोस्ट के लिए वैकेंसी है यहाँ पर, और जो कैटेगरी वाइज है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। दो नंबर का पोस्ट है दो, दोस्तों यहाँ पर वॉशरमैन का पोस्ट है। यहाँ पर लेवल वन का पे स्केल यहाँ पर रहेगा, अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगा। उसमें अगर D A H R A मिला के आपका तीस चालीस हज़ार के आसपास सैलरी जाएगा। तीन पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तीन नंबर का पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर बार्बर का पोस्ट है। लेवल वन का पे स्केल है यहाँ पर अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक यहाँ पर सैलरी आपको दिया जाएगा। उसमें H R A D A मिला के काफ़ी ज़्यादा सैलरी आपका यहाँ पर हो जाएगा। दो पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। चार नंबर का पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर स्वीपरमैन का पोस्ट है। यहाँ पर लेवल वन वन का पे स्केल है अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक यहाँ पर आपको सैलरी मिलेगा। दो पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। पाँच नंबर का पोस्ट है दो पर दोस्तों यहाँ पर मैसेंजर का पोस्ट है। यहाँ पर लेवल वन का पे स्केल है यहाँ पर अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक यहाँ पर सैलरी मिलेगा। एक पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। टोटल टेन पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकली है। आप कैटेगरी वाइज यहाँ पर सब कुछ देख सकते हो। तो दोस्तों, क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो कुक के पोस्ट के लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन मैट्रिक्स का दिया हुआ है, यानी कि दसवीं का यहाँ पर क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है और इंडियन कुक का आपको नॉलेज यहाँ पर होना चाहिए, दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। दो नंबर का पोस्ट जो है वॉशरमैन का, उसके लिए भी दसवीं का आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पर दिया हुआ है और आपको एक्सपीरियंस यहाँ पर होना ज़रूरी है। तीन नंबर का पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर बार्बर का, उसके लिए भी आपका दसवीं होना ज़रूरी है और बार्बर का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर होना ज़रूरी है। बार्बर के काम का जो एक्सपीरियंस रहेगा उसका आपका नॉलेज होना ज़रूरी है। उसके बाद स्वीपरमैन का जो पोस्ट है दोस्तों उसके लिए भी दसवीं का यहाँ पर होना ज़रूरी है, दसवीं पास आप चाहिए और सफाई का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर होना ज़रूरी है। लास्ट वाला जो पोस्ट है दोस्तों मैसेंजर का, उसके लिए आपका दसवीं होना ज़रूरी है और डिप्लोमा इन कंप्यूटर और टाइपिंग का आपको और कंप्यूटर का नॉलेज यहाँ पर होना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्त दोस्तों एज लिमिट की अगर हम बात करें तो एक सितंबर 2021 से आपका एज काउंट किया जाएगा। आपका एज 18 से 25 के बीच में यहाँ पर होना ज़रूरी है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हो एस सी, एस टी या ओ बी सी से, तो एस सी एस टी के लिए पाँच साल का यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया जाएगा और ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया जाएगा। अगर आप एक सर्विसमैन या एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट के जो कुछ एम्प्लॉय वगैरह जो अगर होंगे तो आपको भी यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल के अनुसार यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलेगा। उसके बाद दोस्तों बात करें अगर फीस पेमेंट के बारे में तो सब कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपये का चार्जेस यहाँ पर दिया हुआ है। हंड्रेड रुपये चार्जेस आपको लगेगा, चाहे आप S C, S T, O B C कौन सी भी रिजर्व कैटेगरी से हो, आपको हंड्रेड रुपये का चार्जेस यहाँ पर लगने वाला है। उसके बाद दोस्तों बात करें अगर सिलेक्शन प्रोसेस से, तो आपका पहले राइटिंग टेस्ट यहाँ पर होने वाला है। हंड्रेड मार्क्स मार्क्स का यहाँ पर राइटिंग टेस्ट आपका होगा। उसमें जनरल अवेयरनेस के ऊपर आपको 25 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे, 25 मार्क्स के लिए यहाँ पर 25 क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद जनरल इंग्लिश के लिए 25 क्वेश्चन यहाँ पर रहेंगे, 25 मार्क्स के लिए। उसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के लिए 25 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे, 25 मार्क के लिए। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस रिसोर्सनिंग के लिए 25 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे, 25 मार्क्स के लिए। उसके बाद 100 मार्क्स का आपका प्रैक्टिस टेस्ट होगा। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसका नॉलेज आपको है कि नहीं, वो टेस्ट के लिए, टेस्ट करने के लिए आपका प्रैक्टिस टेस्ट यहाँ पर लिया जाएगा। अगर आप राइटिंग टेस्ट और प्रैक्टिस टेस्ट दोनों पास कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। तो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भी इसी के अंदर दिया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर दिया हुआ है। इसको आपको अलग से टाइप करके लेना पड़ेगा क्योंकि वो Notification के साथ में ही डायरेक्टली यहाँ पर दिया हुआ है। आप ये देख सकते हो यहाँ पर, आप यहाँ पर अलग से इसी फॉर्मेट में यहाँ पर फॉर्मेट दिया हुआ है, फॉर्मेट को अलग से टाइप करके सब डिटेल्स आपका यहाँ पर भरना है। सबसे पहले आपका पूरा नाम, पूरा नाम, father's name, mother's name, date of birth, age, आपका एज कितना है डेट ऑफ बर्थ के अनुसार, आपकी कैटेगरी, नेशनलिटी, रीजन, आपका पूरा एड्रेस पिन के साथ में, mobile number, Aadhaar number, email ID और एकेडमिक प्रोफेशनल डिटेल्स यहाँ पर देनी है। उसके बाद में नीचे के साइड में आपका जो एजुकेशन डिटेल्स है, बोर्ड का नाम वगैरह सब कुछ, पासिंग ईयर वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये डिक्लेरेशन कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको फीस पेमेंट का जो हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर बैंक में जाके डीडी निकालना है और डीडी का नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद आपका थंब का इम्प्रेशर यहाँ पर लगाना है। उसके बाद दो, दोस्तों यहाँ पर नीचे आपका एडमिट कार्ड दिया हुआ है। एडमिट कार्ड का रोल नंबर आपको नहीं एंटर करना है यहाँ पर, बाकी का डिटेल्स जो है आपका नाम वगैरह सब कुछ यहाँ पर ठीक से भरना है। एड्रेस वगैरह टोटल यहाँ पर भरने के बाद आपको स्पीड पोस्ट इस वाले एड्रेस पे यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है। इस वाले एड्रेस के ऊपर आपको सेंड करना है। आपको डीडी भी इसी नाम से निकालना है, the commanding officer H Q eastern command signal regiment Fort William Kolkata 21, इस नाम से ही डीडी निकालना है और इसी नाम पर आपको अपना सब कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेंड करना है। इस फॉर्म के साथ में आपको आपके जो क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पर एक्सपीरियंस के डॉक्यूमेंट और क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट इसके साथ में अटैच करके यहाँ पर सेंड करना है। फोटो वीटो ठीक से यहाँ पर आपको अटैच करना है और सेंड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका एड्रेस और ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो भी रहेगा वो आपको क्लियर कट भरना है, क्योंकि उसी के ऊपर आपको रिटर्न एग्ज़ाम के लिए डेट यहाँ पर मिलने वाली है। तो दोस्तों फॉर्म भरते समय या और भी कुछ आपको अगर प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो, मैं आपका प्रॉब्लम ज़रूर सॉल्व करूँगा। तो दोस्तों अगर बात करें जॉब लोकेशन की और एग्ज़ाम की, तो आपका वो कोलकाता में कोलकाता में बता दूँ मैं कि कोलकाता में होने वाला है यहाँ पर। अगर दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वाले ऐसे ही नए वीडियो में।